हाय फ्रेंड्स, मैं प्रतीक पुरोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, हमारी Manohar Pandey Book सीरीज में अब तक हमने Indian Polity के 12 चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिया। आज के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 13 जो कि है स्थानीय स्वशासन, that is local self government, उस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और इस चैप्टर के पहले 30 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की क्लास और चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सही मायने में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? यानी कि इंडिया में father of local self government, स्थानीय स्वशासन को कहा जाता है local self government, इंडिया में किसे माना जाता है? ऑप्शंस देखें, Lord Mayo, Lord Ripon, Lord Curzon या फिर लॉर्ड क्लाइव। इसका सही आंसर होगा option B, Lord Ripon. Lord Ripon 1880 से 1884 तक भारत के वाइसरॉय रहे और इन्होंने 1881 में, 1881 में फर्स्ट टाइम इंडिया में स्थानीय स्वशासन को शुरू किया और इसीलिए इन्हें father of local self government in India या फिर भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट, स्थानीय स्वशासन की सर्वोत्तम व्याख्या यह की जा सकती है कि यह एक प्रयोग है। किस तरह का प्रयोग है स्थानीय स्वशासन, ये पूछा गया है। संघवाद का, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का, प्रशासकीय प्रत्यायोजन का या फिर प्रत्यक्ष लोकतंत्र का। तो जो स्थानीय स्वशासन है ये किसका एक उदाहरण है या फिर किस प्रकार का प्रयोग है, ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया है। तो देखें, ये प्रयोग है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये है कि जो शक्ति है, जो पावर है डेमोक्रेसी में, उसका विकेंद्रीकरण किया गया, यानी कि किसी एक जगह पे पावर को नहीं रखा गया है, उसको अलग-अलग स्तरों पे विभाजित किया गया। That is called democratic decentralisation या फिर लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। नेक्स्ट, पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य है, मेन एम क्या है पंचायती राज का? ग्रामवासियों के मध्य प्रतिद्वंद्विता को बढ़ाना, चुनाव में लड़ने के लिए ग्रामवासियों को प्रशिक्षण देना, ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण या फिर नन ऑफ द अबव। तो काफी क्लियर कट आंसर है ऑप्शन सी, ग्रामवासियों में शक्तियों का विकेंद्रीकरण। स्थानीय स्वशासन, पंचायती राज और नगर पालिका, इनको स्थानीय स्वशासन कहा जाता है। जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं, रूरल एरियाज, वहां पे पंचायती राज व्यवस्था होती है जो तीन स्तर पे होती है। सबसे नीचा होता है।
ग्राम पंचायत, उसके ऊपर होता है पंचायत समिति और सबसे ऊपर होता है जिला परिषद। वहीं शहरी क्षेत्रों में, अर्बन एरियाज में नगर पालिका होती है और वो भी त्रिस्तरीय व्यवस्था है, थ्री टीयर सिस्टम है। सबसे नीचे होता है नगर पंचायत, बीच में होता है नगर पालिका और सबसे ऊपर होता है नगर निगम, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। तो ध्यान रहे, पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य क्या है? ग्रामवासियों में शक्तियों का विकेंद्र। नेक्स्ट, पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? सेम क्वेश्चन, ऑप्शंस अलग हैं। कृषि उत्पादन को बढ़ाना बिल्कुल नहीं है, रोजगार बढ़ाना नहीं है, लोगों की राजनीतिक जागरूकता को बढ़ाना नहीं है, लोगों को विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना बिल्कुल सही है। पीपल्स पार्टिसिपेशन, लोगों को देश की, समाज की, हमारे सभी गांवों की, सभी शहरों की जो विकास की यात्रा चल रही है उसमें सभी लोगों को जोड़ना, यही इसका क्या है, मुख्य उद्देश्य है पंचायती राज का। तो ऑप्शन फोर्थ जो है ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, सरकार की पंचायती राज प्रणाली की प्रमुख विशेषताएं क्या है? पंचायती राज प्रणाली की विशेषताएं बतानी, फीचर्स बताने। इनमें सरकार की तीन श्रेणियां होती हैं, बिल्कुल सही है, अभी हमने डिस्कस किया था। सबसे नीचे ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति और फिर जिला परिषद। इसका लक्ष्य गांव को सामाजिक एवं आर्थिक न्याय प्रदान करना है, यह भी बिल्कुल सही है। जिला परिषद में इसके सदस्य के कुछ रूप में सांसद होते हैं, यह भी बिल्कुल सही है। जो जिला परिषद होगी उसमें उस क्षेत्र के जो सांसद है, जो एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो उसके सदस्य होते हैं। उपरोक्त सभी, तो तीनों सही है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D, all of the above. Next, panchayat के संस्थापन के संबंध में भारत के संविधान के उपबंध निम्नलिखित में से किस एक राज्य पर लागू नहीं होते? तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसको पंचायत के संस्थापन के संबंध में छूट मिली हुई है, वहां पर वो लागू नहीं होंगे? ऑप्शंस हैं मेघालय, त्रिपुरा, आसाम या फिर गोवा। तो ऐसा राज्य है ऑप्शन ए मेघालय। मेघालय को कुछ विशेष परिस्थितियों के कारण इससे छूट दी गई। नेक्स्ट, भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को न्यायगत किया गया एक विषय निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? ग्यारहवीं अनुसूची में कौन सा विषय शामिल नहीं है, ये हमसे पूछा गया है। तो देखें, गैर पारंपरिक ऊर्जा संसाधन, सड़कें, उच्च शिक्षा या फिर पुस्तकालय। तो आंसर पे जाने से पहले देखें, जो पंचायती राज संस्था है वो जब हमारे संविधान में जोड़ी गई तो उनके साथ साथ संविधान में नया भाग जुड़ा, नया पार्ट जुड़ा, भाग नौ, और नई अनुसूची जुड़ी, अनुसूची ग्यारह, शेड्यूल इलेवन। ग्यारहवीं अनुसूची में टोटल उनतीस विषय हैं, ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट्स हैं, उनतीस विषय, जिन पर जो पंचायती राज संस्थान है वो क्या करती है, उनको संभालती है, विकास के कार्य वगैरह इसमें सारे शामिल है। तो पूछा गया है गए दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा विषय इन उनतीस विषयों में शामिल नहीं है। ऑप्शंस हैं गैर पारंपरिक ऊर्जा संसाधन, सड़कें, उच्च शिक्षा या फिर पुस्तकालय। तो ये तो है, सड़कें भी है, पुस्तकालय भी है, उच्च शिक्षा इनके हाथ में नहीं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, उच्च शिक्षा, हायर एजुकेशन। नेक्स्ट, पंचायतों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? पंचायतों के संबंध में गलत स्टेटमेंट को चूज करना है। पंचायतों के सदस्य सीधे ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं। पंचायतों के चुनावों का आयोजन राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है। केंद्र सरकार कानून द्वारा किसी पंचायत को कर उगाही के लिए प्राधिकृत कर सकती है। और चौथा, प्रत्येक पंचायत अपनी प्रथम बैठक के आयोजन की तिथि से आरंभ करके पांच वर्ष तक कायम रहती है। तो देखें, सीधे ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं, बिल्कुल सही है। ग्राम सभा किसे कहा जाता है? किसी भी गांव के अठारह वर्ष से बड़े वो सभी लोग जिनका नाम उस गांव की मतदाता सूची में शामिल हो, उन सबको ग्राम सभा कहा जाता है। तो वो ही चुनते हैं, ये तो सही है। पंचायतों के चुनाव का आयोजन राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है, बिल्कुल सही है। भारत का निर्वाचन आयोग नहीं करवाता है, राज्य का निर्वाचन आयोग करवाता है, स्टेट इलेक्शन कमीशन। केंद्र सरकार कानून द्वारा किसी पंचायत को कर उगाही के लिए प्राधिकृत कर सकती है, गलत है, क्योंकि जो पंचायती राज है ये राज्य सूची का विषय है, तो केंद्र सरकार को इसके ऊपर ये शक्ति नहीं है। प्रत्येक पंचायत अपनी प्रथम बैठक के आयोजन के तिथि से आरंभ करके पांच वर्ष तक कायम रहती है, इनके कार्यकाल पांच वर्ष से बिल्कुल सही है। तो गलत स्टेटमेंट कौन सा है? ऑप्शन सी, यही हमारा सही आंसर हो जाए। नेक्स्ट, भारत के संविधान के भाग नौ में किए गए निर्धारण के अनुसार पंचायतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? फिर से हमें रॉन्ग स्टेटमेंट को चूज करना है भाग नौ के बारे में। पहला, पंचायतों की बैठकों में मताधिकार का प्रयोग करने के लिए किसी पंचायत के अध्यक्ष को जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित किए जाने की आवश्यकता है। राज्य विधानमंडल को यह निर्णय लेने का अधिकार है कि पंचायतों में अध्यक्षों के पदों को अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों अथवा महिलाओं के लिए आरक्षित किया जाए या नहीं। नेक्स्ट, प्रत्येक पंचायत पांच वर्षों की अवधि तक बनी रहेगी अगर पहले भंग ना हुई हो। और चौथा है, राज्य विधानमंडल विधि द्वारा पंचायतों के लेखाओं के अंकेक्षण स्लैश लेखा परीक्षण के लिए उपबंध बना सकती है। तो इन चार स्टेटमेंट्स में से हमें रॉन्ग स्टेटमेंट को चूज करना है।
तो ध्यान रखें, जो गलत स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट फर्स्ट। पंचायत की बैठकों में मताधिकार का प्रयोग करने के लिए किसी पंचायत के अध्यक्ष को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किए जाने की आवश्यकता नहीं, ये रॉन्ग। बाकी सारे स्टेटमेंट्स सही हैं, ये भी सही, ये भी सही और ये भी सही। नेक्स्ट देखें, पंचायती राज एक व्यवस्था है। पंचायती राज कैसी व्यवस्था है पूछा गया है। स्थानीय स्तर पर स्वशासन की, बिल्कुल सही है। जैव संबंधों के साथ त्रिस्तरीय अभिशासन की, बिल्कुल सही है। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की, यह भी बिल्कुल सही है। पद सोपानिक संरचना की, ये नहीं। तो पंचायती राज किस प्रकार की व्यवस्था है जिसमें पहले तीन ऑप्शंस आएंगे, वन टू एंड थ्री। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन सी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट, पंचायती राज के चुनाव में राजनीतिक दलों को खुले तौर से चुनाव चिन्हों के आधार पर भाग लेने देने का सुझाव किस समिति ने दिया? यानी कि जो राजनीतिक दल हैं वो चुनाव चिन्ह के आधार पर खुले तौर पर भाग ले सकते हैं, ये सजेशन, ये सुझाव कौन सी कमेटी ने दिया है? बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, राजमन्नार समिति या फिर सरकारिया आयोग ने। सही आंसर है ऑप्शन सी, राजमन्नार कमेटी ने। राजमन्नार कमेटी ने कहा था कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अपना चुनाव चिन्ह का उपयोग करके सीधे इन चुनाव में भी अपने जो है उम्मीदवार वो उतार सकते। नेक्स्ट, वर्ष 1977 में पंचायती राज व्यवस्था की समीक्षा के लिए गठित समिति की अध्यक्षता किसने की थी? इंपॉर्टेंट है यहाँ पे 1977, 1977 में कौन सी समिति बनाई गई थी, ये क्वेश्चन है। बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, के एन काटजू या फिर जगजीवन राम। तो 1977 में जिस समिति को गठित किया गया था पंचायती राज व्यवस्था की समीक्षा के लिए, रिव्यू के लिए, वो समिति थी अशोक मेहता समिति और उसके अध्यक्ष थे अशोक मेहता। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, अशोक मेहता समिति निम्नलिखित में से किस मुद्दे पर सिफारिशें देने के लिए गठित की गई थी? इजी क्वेश्चन है। अशोक मेहता समिति को क्यों बनाया गया था? केंद्र एवं राज्यों के बीच राजस्व का बंटवारा, बिल्कुल नहीं। पंचायती राज व्यवस्था, यही सही है। राज्यपालों की नियुक्ति गलत है। राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के चुनाव, ये भी गलत। किसके लिए बनाई गई थी पंचायती राज व्यवस्था और किस वर्ष बनाई गई थी? 1977, 1977 में इस समिति को गठित किया गया। नेक्स्ट, पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान करने की अनुशंसा करने वाली पहली समिति का नाम क्या था? देखें, पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता यानी कि इनको संविधान में जोड़ दिया जाए। संविधान में जोड़ने से क्या होगा? हर राज्य में पंचायती राज व्यवस्था स्थापित करनी कंपलसरी हो जाएगी, अनिवार्य हो जाएगी।
तो इस प्रकार का सुझाव या इस प्रकार की अनुशंसा करने वाली पहली कमेटी, पहली समिति कौन सी थी? अशोक मेहता समिति, के संथानम समिति, एल एम सिंघवी समिति या फिर जी वी के राव समिति। तो देखें, संवैधानिक मान्यता प्रदान करने की सिफारिश करने वाली पहली समिति है एल एम सिंघवी समिति। एल एम सिंघवी समिति 1986 में गठित की गई थी, 1986 में, और इसी समिति ने ये सबसे पहले अनुशंसा। नेक्स्ट, सीडीपी यानी कि कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, सामुदायिक विकास कार्यक्रम तथा एनईएस यानी कि नेशनल एक्सटेंशन सर्विस, राष्ट्रीय विस्तार सेवा के पुनर्गठन के लिए वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में एनडीसी द्वारा, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा स्थापित समिति का नाम बताएं जिसने ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया। तो वो कौन सी समिति है? इसको 1957 में बनाया गया था इन दोनों के अध्ययन के लिए, और उसने सुझाव दिया कि ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली बनाई जाए। त्रिस्तरीय यानी कि तीन अलग अलग लेवल्स पे। ऑप्शंस देखें, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण पर महाराष्ट्र समिति या फिर ग्राम नगर संबंध समिति। सही आंसर है बलवंत राय मेहता समिति। यह कमेटी ऐसी फर्स्ट कमेटी है जिसने त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया है। नेक्स्ट, भारत में त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था की सिफारिश की थी। त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था की सिफारिश कौन सी समिति ने की थी? अशोक मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति, जी वी के राव समिति या फिर एल एम सिंघवी समिति। तो अभी जस्ट पीछे डिस्कस किया है बलवंत राय मेहता समिति, और ये समिति कब गठित की गई है? उन्नीस सौ सत्तावन में गठित की गई। नेक्स्ट, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के अनुसार पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम स्थापित की गई? कौन सी समिति के सिफारिशों के आधार पर? बलवंत राय मेहता समिति के सिफारिशों के आधार पर। ऑप्शन है यूपी, आंध्र प्रदेश, राजस्थान या फिर तेलंगाना। तो वो स्टेट जहां पे सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था शुरू की गई है वो स्टेट है राजस्थान। राजस्थान में 2 अक्टूबर 1959, उन्नीस सौ उनसाठ में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हो गई और जिस जगह से शुरू हुई उस जगह का नाम है नागौर। राजस्थान का आज की तारीख में जिला है नागौर, वहां से राजस्थान पहला राज्य बना बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश के अनुसार पंचायत राज व्यवस्था को स्थापित करने वाला। नेक्स्ट देखें, भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए समिति के अध्यक्ष कौन थे पूछा गया है। Balwant Rai Mehta, B R Ambedkar, justice Krishna Iyer या फिर जगजीवन राम। तो काफी क्वेश्चंस में देख चुके हैं, सही आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट बलवंत राय मेहता।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस आयोग ने नगर पंचायतों के गठन की सिफारिश की? कौन सी समिति है, कौन सा आयोग है जिसने किसकी सिफारिश की है? न्याय पंचायत, न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की। ऑप्शंस हैं बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, जी वी के राव समिति या फिर सरकार या समिति। तो न्याय पंचायत के गठन की सिफारिश करने वाली समिति है अशोक मेहता समिति। और अशोक मेहता समिति ने न्याय पंचायतों का क्या कॉन्सेप्ट दिया था कि गांव में छोटे लेवल पे जो दीवानी झगड़े होते हैं या छोटे मोटे जो आपराधिक मामले होते हैं उनको न्याय पंचायत में हल कर दिया जाए और जो भारत की न्यायपालिका है उसके ऊपर और प्रेशर नहीं बढ़ाया जाए, क्योंकि ऑलरेडी काफी सारे केसेस वहां पे लंबित चलते हैं, पेंडिंग चलते हैं। तो सही आंसर है ऑप्शन बी अशोक मेहता समिति। नेक्स्ट, तो हमें मैच करना है कौन सी कमेटी कब बनाई गई है। यहाँ पे कमेटी का नाम है, यहाँ पे उनका गठन वर्ष है। सबसे पहले पी के थुंगन समिति, फिर अशोक मेहता समिति, देन बी आर मेहता यानी कि बलवंत राव मेहता समिति, और चौथी है एल एम सिंघवी समिति। देखिए इजी से शुरू करते हैं। अशोक मेहता समिति बनाई गई थी 1977 में, यानी कि बी के आगे आ जाएगा 3। बलवंत राय मेहता समिति सबसे पहले समिति थी जो बनाई गई थी 1957 में, सी के आगे आ जाएगा 1। ठीक है। नेक्स्ट एल एम सिंघवी समिति, जो एल एम सिंघवी कमेटी है इसको बनाया गया था 1986 में, तो डी के आगे आ जाएगा 2। और पी के थुंगन कमेटी वो बनाई गई है 1988 में, तो इस ए के आगे आ जाएगा 1। तो आंसर है 4312। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन डी है 4312। नेक्स्ट, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित समितियों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, यानी कि क्रोनोलॉजिकल, जो समिति पहले बनी है उनको पहले और इस तरीके से आगे बढ़ना है। तो देखें क्या क्या है। राव समिति यानी कि जी वी के राव समिति, एल एम सिंघवी समिति, बी आर समिति यानी कि बलवंत राय मेहता समिति और अशोक मेहता समिति। तो देखें बलवंत राय मेहता समिति 1957 की है सबसे पहले, इसके 20 वर्ष बाद अशोक मेहता समिति है 1977, उसके बाद समिति है राव समिति यानी कि जीवी के राव समिति जो है 1985, 1985, और उसके बाद एल एम सिंघवी समिति ये है 1986। तो सही ऑर्डर क्या हो जाएगा? सबसे पहले आएगा 3, 3 के बाद 4, then 1 and then 2, 3 4 1 2। Option C will be the right answer.
आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान में पंचायतों तथा नगर पालिकाओं के संबंध तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन जब हुए उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शंस देखें, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा राव या फिर वीपी सिंह जी। तो क्वेश्चन ये है, जब तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन पारित हुआ है उस समय भारत के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए किस वर्ष हुए, तो ये हुआ है 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में। और 1992 में भारत के प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव जी। तो option C will be the right answer. Next, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा संशोधन पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है? वो कौन सा अमेंडमेंट है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट या फिर संवैधानिक संशोधन जो पंचायती राज व्यवस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दे रहा है, ये पूछा गया है। Seventy first, seventy second, seventy third या फिर सेवेंटी फिफ्थ। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी सेवेंटी थर्ड या तिहत्तरवां संशोधन। देखिए पंचायती राज व्यवस्था को तिहत्तरवें संशोधन ने दिया है और नगर पालिकाओं को यानी कि म्युनिसिपैलिटी को चौहत्तरवें संशोधन ने संवैधानिक दर्जा दिया है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट स्टेटस दिया। नेक्स्ट देखें, भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किनके बीच शक्तियों को विभाजित करती है? जो इलेवेंथ शेड्यूल है वो किनके बीच शक्तियों को विभाजित कर रहा है, शक्तियों को बांट रहा है? संघ और राज्य विधानमंडल, राज्य विधानमंडल और पंचायत, नगर निगम और पंचायत या फिर ग्राम सभा और पंचायत। तो ग्यारहवीं जो अनुसूची है वो शक्तियों को विभाजित करती है राज्य विधानमंडल और पंचायतों के बीच। जब पंचायत राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा मिला तो संविधान में एक नया भाग जोड़ा गया, भाग नौ, पार्ट नाइन, और उसके साथ साथ नई अनुसूची जोड़ी गई जिसे कहा जाता है अनुसूची ग्यारहवीं, इलेवेंथ शेड्यूल, अनुसूची ग्यारहवीं। ग्यारहवीं अनुसूची में टोटल उनतीस विषय हैं, ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट्स, जिनके ऊपर पंचायती राज को कानून बनाने का अधिकार है। तो शक्तियों का बंटवारा राज्य विधानमंडल और पंचायतों के बीच हो। नेक्स्ट, संविधान के निम्नलिखित संशोधनों में से किसके अंतर्गत भारत में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों में तीस प्रतिशत स्थान आरक्षित किया गया? महिलाओं को ग्राम पंचायतों में तीस प्रतिशत लिखा है, एक्चुअल में ये एक बटा तीन है, यानी कि तैतीस प्रतिशत है। तो वो कौन से संशोधन के तहत दिया गया है? ऑप्शन है सत्तरवें संशोधन के अंतर्गत, इकहत्तरवें के अंतर्गत, तिहत्तरवें के अंतर्गत या फिर चौहत्तरवें के अंतर्गत। क्योंकि यहाँ पे ग्राम पंचायत का पूछा है, पंचायती राज व्यवस्था का भाग है ग्राम पंचायत, इसीलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत महिलाओं को एक बटा तीन सीटें उनके लिए आरक्षित की गई, रिजर्व की गई। नेक्स्ट, तिहत्तरवें संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला पहला राज्य कौन सा है? वो कौन सा पहला स्टेट है जिसने ये संशोधन पारित होते ही अपने यहाँ पे पंचायती राज व्यवस्था को लागू कर दिया? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, पंजाब, आंध्र प्रदेश या फिर राजस्थान। तो बड़ा ही ट्रिकी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। राजस्थान मत करके आ जाना, क्योंकि राजस्थान ने 2 अक्टूबर 1959 में ही कर दिया था। यहाँ पे क्वेश्चन है तिहत्तरवें संशोधन का अभिपालन करने वाला, ये संशोधन पारित हुआ है 1992 में। तो 1992 में जब ये पास हुआ उसके बाद सबसे पहले कौन से राज्य ने किया इसके तहत स्थापित, तो उसका आंसर होगा option A Madhya Pradesh. Next देखें, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? कौन सा आर्टिकल है जो ग्राम पंचायतों को यह निर्देश दे रहा है कि आपको क्या गठित करनी है, आपको ग्राम पंचायत गठित करनी है, या फिर राज्य सरकारों को यह आदेश देता है कि आपको ग्राम पंचायतों का गठन करना है। ऑप्शंस देखें, आर्टिकल 32, 40, 48 या फिर अनुच्छेद 51। तो देखें आर्टिकल 32 ये तो रिट से संबंधित है, ये फंडामेंटल राइट है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, तो इसका पंचायती राज या ग्राम पंचायत से कोई लेना देना नहीं। इसके तहत तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो रिट जारी करता है। अनुच्छेद 40 इसके तहत ग्राम पंचायतों का गठन लिखा गया है, जो कि नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के अंतर्गत, तो यही आंसर होगा। अनुच्छेद 48 ये आधुनिक कृषि और पशुपालन से संबंधित है, मॉडर्न एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री। और अनुच्छेद 51 ये अंतर्राष्ट्रीय शांति स्थापित बनाए रखने से, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनुच्छेद 40। नेक्स्ट, राज्यपाल को उन सिद्धांतों की सिफारिश कौन करता है जो राज्य द्वारा लगाए गए करों एवं लेवी शुल्क की आय का राज्य और पंचायतों के बीच बंटवारा करता है? तो कौन सिफारिश करेगा कि राज्य जो भी टैक्स लगा रहा है, जो भी लेवी शुल्क यानी कि जो भी फीस वगैरह लग रही है, उससे जो राज्य सरकार को आय हो रही है, जो इनकम हो रही है, उसको राज्य और पंचायतों के बीच बांटना है। इसकी सिफारिश कौन करता है? राज्यपाल। ऑप्शन है मुख्यमंत्री, राज्य का वित्त मंत्री, राज्य वित्त आयोग या फिर जिला परिषद। तो इसकी सिफारिश करता है राज्य वित्त आयोग, स्टेट फाइनेंस कमीशन, राइट। और इसकी स्थापना हुई है अनुच्छेद 243 आई के तहत, टू आर्टिकल 243 आई के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, उन्नीस सौ बानवे में अधिनियमित नए पंचायती राज बिल में पहले से हटकर अनेक नए प्रावधान हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा प्रावधान नहीं है? तो जो 1992 में पंचायत राज व्यवस्था लागू हुई है उसमें से कौन सा एक है प्रावधान जो उसमें नहीं है? ऑप्शंस देखें।
अन्य क्षेत्र के साथ साथ कृषि, ग्रामीण विकास, प्राथमिक शिक्षा और सामाजिक वानिकी के क्षेत्र में अनेक सम्मिलित दायित्व। सभी पदों के लिए उनके रिक्त होने पर निर्वाचनों का आज्ञापरक किया जाना। पंचायतों में एक तिहाई पदों तक महिलाओं का सांविधिक प्रतिनिधित्व। और चौथा दिया है पंचायतों के सदस्यों के लिए नियमित पारिश्रमिक ताकि उनकी समय समय पाबंदी और जवाबदेही सुनिश्चित हो। तो पूछा गया है कौन सा एक ऐसा प्रावधान है जो इसमें नहीं है? तो देखें ये उसमें प्रावधान है, सभी पदों के रिक्त होने पर निर्वाचन का भी प्रावधान है, एक तिहाई पदों पर महिलाओं का भी आरक्षण करने का प्रावधान है, मगर जो चौथा लिखा है पंचायतों के सदस्यों के लिए नियमित पारिश्रमिक ताकि उनकी समय पाबंदी और जवाबदेही सुनिश्चित हो, ऐसा कोई प्रावधान। तो ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर है। और अब चलते हैं इस लेक्चर के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243, ये जो टू लिखा है ये जेड है, जेड जे के अनुसार सहकारी समिति के निदेशकों की अधिकतम संख्या हो सकती है। कोई भी सहकारी समिति जो होगी यानी कि कोऑपरेटिव सोसाइटी जो होगी उसमें अधिकतम कितने डायरेक्टर्स या कितने निदेशक हो सकते हैं? ऑप्शन है 21, 15, 11 या फिर 7। ये कौन सा अनुच्छेद है? 243 जेड जे ये अनुच्छेद है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 21, 21 होंगे, जिसमें से एक अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व होगा और दो महिलाएं होंगी कम से कम। तो टोटल मैक्सिमम कितने निदेशक कितने डायरेक्टर्स हो सकते हैं? ऑप्शन ए 21 डायरेक्टर्स हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे Manohar Pandey book सीरीज के Indian Polity के चैप्टर नंबर 13 स्थानीय स्वशासन यानी कि local self government चैप्टर के पहले 30 questions with detailed solutions. Thank you, धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.